हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। और आज की क्लास में हम लोग पढ़ेंगे FILLERS के क्वेश्चंस के बारे में जो कि पूछे गए हैं SSC CGL 2019-20 एग्जाम में। और पिछली क्लासेस में हमने SENTENCE IMPROVEMENT के जो क्वेश्चन थे उनको यहाँ पर कंप्लीट किया था और अब हम FILLERS के क्वेश्चन कंप्लीट करने वाले हैं। और इस प्रकार से आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी हमारे चैनल पर CGL 2019-20 ENGLISH QUESTIONS के नाम से और CGL 2020-21 ENGLISH QUESTIONS के नाम से। तो उन प्लेलिस्ट को आप चेकआउट कर सकते हैं और अच्छी तरीके से अपने नॉलेज को बढ़ा सकते हैं। तो ये FILLERS का पार्ट वन है। तीन पार्ट में हम FILLERS के क्वेश्चन कवर करने वाले हैं क्योंकि थर्टी सिक्स टोटल हमारे क्वेश्चन हैं और ऐसा नहीं कि हम आपको केवल क्वेश्चन बता दें और आंसर बता दें बस हो जाए, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। और साथ ही साथ हम जो उसमें अदर ऑप्शन होंगे उनके भी मीनिंग्स आपको अच्छी तरीके से बताएंगे जिनमें आप उनमें डिफरेंस अच्छी तरीके से समझ सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को और देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। और पहला क्वेश्चन है वी मस्ट, और यहाँ पर आपको एक FILL IN THE BLANKS दिया जाता है और फिर चार ऑप्शंस में आपको जो एग्जैक्ट आंसर है वो यहाँ पर चूज करना होता है। तो we must help to the homeless and physically disabled people. तो जनरल पहले हम सेंटेंस पढ़ते हैं फिर उसका हम थोड़ा सा भाव समझते हैं कि we must help to the homeless and physical disabled people, यानी हमें मदद करनी चाहिए किसको, किसकी, homeless people and physical disabled peoples की। तो यहाँ पर देखिए एक वर्ड दिया हुआ है हेल्प, और यानी उस FILLERS के पीछे और आगे से ही हम यहाँ पर हेल्प लेते हैं उस सेंटेंस को करने के लिए। तो वी मस्ट हेल्प, तो यहाँ पर एक वर्ड हमको मिला हेल्प। अब यहाँ पर सही मीनिंग क्या आएगी, तो सबसे पहले यहाँ पर दिया हुआ है डोनेट, और डोनेट अगर हम बात करें तो यहाँ पर ये वर्ड दिया हुआ है हेल्प, तो किसी को हम डोनेट, हेल्प डोनेट थोड़े ना की जाती है। जो मनी होता है उसके लिए हम प्रयोग करते हैं डोनेट का, यानी जब किसी को हम मनी डोनेट करते हैं, दान करते हैं, तो वो बेसिकली मनी होता है, हेल्प किसी को हम डोनेट नहीं करते, तो ये सही सेंस नहीं होगा। उसके अलावा कंट्रीब्यूट, और कंट्रीब्यूट मीन्स होता है सहायता करना, और यहाँ पर पहले से ही दिया हुआ है हेल्प, तो ये भी आंसर हमारा नहीं होगा। उसके बाद आता है एग्जर्ट, और एग्जर्ट मीन्स होता है परिश्रम करना, टू हार्ड वर्क, यानी हार्ड वर्क करना। उसके अलावा फिर अगला क्वेश्चन, अगला ऑप्शन आता है रेंडर, और रेंडर मीन्स होता है एक्ट ऑफ प्रोवाइडिंग समथिंग, यानी कुछ प्रोवाइड करना, और उस सेंस में हम यूज करते हैं रेंडर का। तो यहाँ पर रेंडर हेल्प एक सही चॉइस होगी, यानी हमको हेल्प प्रोवाइड करनी चाहिए किसे, होमलेस और फिजिकली डिसेबल्ड पीपल को। तो यहाँ पर सही आंसर होगा रेंडर। अगला क्वेश्चन है handle this glass table with care because it is, क्या है, डक्टाइल है, फ्रेगाइल है, वोलेटाइल है या फ्रूगल है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें की बात की जा रही है दिस ग्लास टेबल, यानी ये कांच से बनी हुई टेबल है, इसे आप विद केयर अच्छी तरीके से पकड़िए जिससे कहीं ऐसा ना हो कि ये टूट जाए, यानी ये बहुत ही जल्दी टूटने वाला है। और इसके लिए हम प्रयोग करते हैं फ्रेगाइल, और फ्रेगाइल मीन्स होता है ऐसी वस्तु जो जल्दी ही टूट जाए। और इसके सेंस में इसका एक सिनोनिम्स भी होता है ब्रिटल, और ब्रिटल फ्रेगाइल ये दोनों सिनोनिम्स हैं और इसका मतलब होता है ऐसी वस्तु जो बहुत ही जल्दी टूट जाए, यानी जो कांच होता है बहुत ही जल्दी टूट जाता है। और उसके अलावा जो अदर वर्ड्स दिए हुए हैं इनमें है डक्टाइल, और डक्टाइल मीन्स होता है कोमल यानी फ्लेक्सिबल, और कोई चीज़ फ्लेक्सिबल होगी तो वो जल्दी यहाँ पर टूटेगी नहीं। उसके अलावा जो वोलेटाइल है, वोलेटाइल है इसका मतलब होता है वाष्पशील, यानी quality of evaporating easily low temperature, यानी जो वाष्प में बदल जाए उसे वाष्पशील यहाँ पर होगा। और फ्रूगल जो वर्ड है ये आपका फ्रेगाइल से मिलता जुलता है, लेकिन फ्रूगल मीन्स होता है इकोनॉमिकल, और इकोनॉमिकल का मतलब होता है जो मितव्ययी हो, यानी कंजूस भी नहीं हो, खर्चीला भी नहीं हो, एक अच्छी तरीके से जो मनी को स्पेंड करता हो उसे हम इकोनॉमिकल कहते हैं, यानी अच्छी तरीके से खर्च करने वाला, एक लिमिट में खर्च करने वाला। तो ये यहाँ पर जो सही आंसर होगा वो होगा फ्रेगाइल। अगला क्वेश्चन है she on playing on the bill at the restaurant. तो यहाँ पर ये गलत थोड़ा सा टाइप हो गया, यहाँ पर होगा पेइंग, यानी प्लेइंग नहीं होगा, यहाँ पर होगा पेइंग। जो बिल है वो उसने रेस्टोरेंट में पे करने के लिए क्या किया, ऑफर्ड किया, सजेस्ट किया, इंसिस्टेड किया या रिक्वेस्ट किया। तो यहाँ पर रिक्वेस्ट तो पहले से ही गलत हो जाएगा, हम बिल पे करने के लिए रिक्वेस्ट नहीं करेंगे। सबसे पहले तो यहाँ पर एक वर्ड दिया हुआ है ऑन, और इसके साथ किस वर्ड का यूज किया जाता है, यानी ये एक प्रीपोजिशन है और इस सेट प्रीपोजिशन का यूज यहाँ पर आप अच्छी तरीके से पहले ही यहाँ पर इस क्वेश्चन का आंसर निकाल सकते हैं बिना पढ़े, क्योंकि इंस्टेट इंसेस्टस के साथ हम यूज करते हैं ऑन का, और ऑन यहाँ पर लगा हुआ है, यानी ऑफर्ड ऑन सही चॉइस नहीं होगी। सजेस्टेड के साथ यूज करते हैं हम टू का, और टू दिया नहीं हुआ तो सजेस्टेड भी सही आंसर नहीं होगा, और रिक्वेस्टेड के साथ भी हम यूज करते हैं टू का, तो ये भी सही आंसर नहीं होगा, और सही आंसर होगा यहाँ पर इंसिस्टेड ऑन। तो insisted on paying the bill at the restaurant. अगला क्वेश्चन है the groom stood before the for the wedding ceremony at the church. तो चर्च पर वेडिंग सेरेमनी की बात यहाँ पर की जा रही है, और देखिए एक ही तरह दिखने वाले वर्ड यहाँ पर आपको दिए गए हैं। अल्टर है, अल्टर अल्टर दोनों को सेम ही पढ़ते हैं, स्पेलिंग्स में अंतर होता है, इसमें ई होता है, इसमें ए होता है। उसके बाद एटलस, एटिक। तो सबसे पहले बात करें हम एटिक की, तो एटिक बेसिकली क्या होता है, तो ये एक स्पेस होता है जस्ट बिलो द रूफ। अगर सिंपल भाषा में हम आपको कहें तो जो छत होती है उसी के ठीक नीचे एक छोटा सा एक कमरा टाइप बना दिया जाता है, यानी एक छोटी सी, उसे हम ये कह लें जहाँ पर आप वस्तुओं को रखते हैं। आपने देखा होगा जो गांव में घर बने होते हैं तो उनमें जस्ट रूफ के जस्ट नीचे, यानी छत के जस्ट नीचे एक छोटा सा स्पेस दिया जाता है जिसमें चीज़ों को रखा जाता है, और उसे ही हम कहते हैं क्या, attic, a space just below the roof.
उसे हम एटिक कहते हैं। उसके अलावा बात करें अगर हम एटलस की, तो एटलस आप सभी जानते हैं ए बुक ऑफ मैप्स, यानी मैप की जो बुक होती है उसे हम एटलस कहते हैं। अब ये दो वर्ड हमारे बचे सेम प्रोनाउंसिएशन वाले, तो देखिए यहाँ पर चर्च में वेडिंग सेरेमनी में एटलस का कोई सेंस बनता नहीं, एटिक का कोई सेंस बनता नहीं। अब यहाँ पर अल्टर और अल्टर, तो ये वाला जो अल्टर होता है टी ए आर वाला, ये होता है a holy table, a holy table in church. और यहाँ पर इसी वेडिंग सेरेमनी की बात की जा रही है कि किसके सामने खड़े होकर, तो उस होली टेबल के सामने खड़े होकर जिसे कहा जाता है अल्टर, और यही यहाँ पर सही आंसर होगा। और इस अल्टर का मतलब होता है बदलना, यानी कि चेंज। इसी से एक वर्ड बनता है अल्टरनेटिव। ये वर्ड आपने ज़रूर यूज किया होगा, सुना भी होगा। अल्टरनेटिव यानी कि वैकल्पिक। इसका दूसरी चीज़ हमको चाहिए, यानी अल्टरनेटिव चीज़ चाहिए, तो अल्टर मीन्स होता है बदलना। इसमें होता है टी ई आर और टी ए आर होता है a holy table in the church. अगला क्वेश्चन है it is an day to start your new business, यानी तुम्हारे नए बिजनेस स्टार्ट करने का ये एक डे है। कैसा डे है? ओमिनस, ओकेजनल, ऑडेसियस या ऑस्पियस, ऑस्पिशियस। तो यहाँ पर ओमिनस की अगर बात की जाए तो ये होता है ए बैड डे। तो किसी बुरे दिन को तो आप अपना बिजनेस शुरू नहीं करेंगे, तो ये पहले ही यहाँ पर गलत होता है। और ओकेजनली का मीन्स होता है, ओकेजनल का मीन्स होता है that happened once in while, यानी ऐसी घटना जो एक ही बार हो, ओकेजनल, तो इसमें भी आप बिजनेस अपना, अ, स्टार्ट नहीं करेंगे। फिर आता है ऑडासियस और ऑस्पिशियस। तो ऑडासियस मीन्स होता है willing to take risk, willing to take risk. उसके बाद आता है ऑस्पिशियस, और ऑस्पिशियस मीन्स होता है showing sign that something is likely to successful, यानी आप इसे कह सकते हैं मांगलिक या सौभाग्यशाली। तो यह एक ऑस्पिशियस डे है, सौभाग्यशाली दिन है तुम्हारे बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए। अगला क्वेश्चन है ही आ हीनियस क्राइम। तो छोटा सा ये सेंटेंस है, कमिटेड, मेड, अकर्ड या हैपेंड। तो देखिए यहाँ पर जो हैपेंड का मीन्स है वो यहाँ पर होता है कि अचानक होना, यानी कोई घटना घटित होना, वो यहाँ पर हैपेंड होती है। तो क्राइम कोई घटित तो होगा नहीं अचानक। उसके बाद अकर्ड, यानी इसका भी मतलब होता है होने वाला, यानी हो, होने वाला ही है। और मेड मीन्स होता है करना। यहाँ पर सही आंसर होगा कमिटेड। तो देखिए ये एक कॉलोकेशन भी है, कमिटेड क्राइम। तो क्राइम वर्ड से आप यहाँ पर सही चॉइस और यहाँ पर चूज कर सकते हैं। कमिटेड क्राइम ही यहाँ पर सही चॉइस होगी, ना कि अकर्ड क्राइम, हैपेंड क्राइम या मेड क्राइम। अगला क्वेश्चन है the student went to their classes after the morning assembly. Most important question of the day. आप यहाँ पर देख सकते हैं चारों जो यहाँ पर आपको, अ, ऑप्शन दिए हुए हैं चारों एक ही तरह लग रहे हैं, लेकिन सभी का यहाँ पर जो मीनिंग है वो थोड़ा-थोड़ा अलग होगा। तो देखिए रिस्पेक्टेबल, रिस्पेक्टफुल, रिस्पेक्टेड और रिस्पेक्टिव। तो रिस्पेक्टेड देखिए रिस्पेक्ट से बनी हुई, अ, एक ये वर्ड है रिस्पेक्टेड, यानी कि रिस्पेक्ट मीन्स होता है सम्मान करना, तो रिस्पेक्टेड यानी कि सम्मानीय, आप कहते हैं वो एक रिस्पेक्टेड पर्सन है यानी सम्मानीय पर्सन है। उसके बाद रिस्पेक्टफुल, और रिस्पेक्टफुल, रिस्पेक्टफुल का मतलब होता है हैविंग रिस्पेक्ट, हैविंग रिस्पेक्ट। उसके अलावा रिस्पेक्टेबल, और रिस्पेक्टेबल का मीन्स होता है सम्मान के लायक। तो यहाँ पर बात की जा रही है कि सभी जो स्टूडेंट हैं वो अपने अपनी क्लासेस में जाएं मॉर्निंग असेंबली के बाद। तो यहाँ पर देखिए सम्मान की कोई बात नहीं है, तो इसी से एक वर्ड आता है आई वी ई वाला, यानी रिस्पेक्टिव वर्ड, और इसका मतलब होता है बिलोंगिंग एंड रिलेटिंग। तो यही यहाँ पर सही आंसर होगा। तो रिस्पेक्ट से आप यहाँ पर धोखा ना खाएं, यहाँ पर रिस्पेक्टिव का सम्मान से कोई लेना देना नहीं है। इसका मतलब होता है अपनी अपनी, यानी the student went to their, जो स्टूडेंट है अपनी अपनी क्लासेज में जाएं मॉर्निंग असेंबली के बाद। तो रिस्पेक्टिव का मतलब होता है बिलोंगिंग एंड रिलेटिंग। बाकी जो रिस्पेक्टफुल, रिस्पेक्टेबल, रिस्पेक्टेड, ये सभी सम्मान से ही रिलेटेड है। अगला क्वेश्चन है the government has warned the traders not to onion, यानी ओनियन को क्या ना करें, बल्क ना करें, ग्रॉस ना करें, कंबाइन ना करें, होल्ड ना करें। तो गवर्नमेंट ने एक वार्निंग दी कि जो भी ट्रेडर्स हैं वो ओनियन को यानी प्याज की क्या ना करें, बल्क ना करें। उसके बाद ग्रॉस मीन्स होता है टोटल अमाउंट, और टोटल अमाउंट का कोई सेंस यहाँ पर है नहीं। कंबाइन मीन्स होता है जोड़ना, और होल्ड यहाँ पर सही चॉइस होगी क्योंकि होल्ड मीन्स होता है स्टॉक। तो गवर्नमेंट ने वार्न किया कि जो ट्रेडर्स हैं वो ऑनियन का स्टॉक ना करें, क्योंकि अगर वो स्टॉक कर लेंगे तो फिर यहाँ पर महंगाई बढ़ने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। अगला क्वेश्चन है a reward is a which motivates a person to achieve excellence in his field. तो जो रिवार्ड होता है यानी जो, अ, रिवार्ड दिया जाता है वो बेसिकली क्या होता है किसी एक पर्सन के लिए, मेमोरियल, मॉन्यूमेंट, रिकग्निशन या कलेक्शन। तो सबसे पहले कलेक्शन वर्ड गलत करेंगे आप। कलेक्शन मीन्स होता है संग्रह। तो ये कोई रिवार्ड किसी के लिए कोई संग्रह नहीं होता जो उसे मोटिवेट करे अपनी फील्ड में एक्सीलेंस अचीव करने के लिए। यहाँ पर मेमोरियल बात करें अगर हम मेमोरियल की, तो, अ, मेमोरियल का जो मीन्स होता है वो होता है यहाँ पर स्ट्रक्चर टू रिमाइंड पीपल, यानी किसी, अ, अ, पीपल, किसी व्यक्ति को याद करने के लिए जो स्ट्रक्चर बनाया जाता है उसे हम मेमोरियल कहते हैं। जैसे दिल्ली में बना हुआ है हमारा वॉर मेमोरियल, तो जो भी हमारे सैनिक शहीद हुए थे उनके सम्मान में ये बनवाया गया मेमोरियल, और इसीलिए उन लोगों को याद करने के लिए, उन सैनिकों को याद करने के लिए जो स्ट्रक्चर बनाया जाता है उसे हम मेमोरियल कहते हैं। और मॉन्यूमेंट की अगर बात करें तो ये भी, अ, एक स्ट्रक्चर ही होता है, यानी रिमाइंड पीपल के लिए ही, बट ये साइट होती है दैट्स हिस्टोरिकल इम्पोर्टेंस। आप देखते हैं जो भी मकबरे बने, महल बने, ये इनको हम मॉन्यूमेंट कहते हैं क्योंकि site that has historical importance, यानी ये एक हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंस रखते हैं, हिस्ट्री से रिलेटेड है। उसके बाद यहाँ पर जो सही आंसर होगा वो होगा रिकग्निशन, और रिकग्निशन मीन्स होता है आइडेंटिफिकेशन ऑफ समवन, यानी पहचान। तो एक रिवार्ड किसी व्यक्ति के लिए पहचान होता है जो उसे मोटिवेट करता है किसी अपनी फील्ड में एक्सीलेंस अचीव करने के लिए, यानी किसी को अवार्ड मिलता है किसी अच्छे कार्य के लिए ही, तो वो उसे को एक अच्छी ख्याति दिलाता है, पहचान दिलाता है। अगला क्वेश्चन है the government should take stringent steps against terrorist and foil their, यानी उसका क्या कंडीशिव, बेनिवोलेंट, एग्जेम्पलरी या मैलिशियस। तो यहाँ पर अगर हम बात करें जो कंडीशिव है इसका मतलब होता है, यानी इसका जो सेंस यहाँ पर आता है, तो उसके अलावा बेनिवोलेंट, और बेनिवोलेंट का मतलब होता है यहाँ पर वेल बीइंग, बेनिफिशियल वर्ड बनता है, बेनिफिट वर्ड बनता है, और इसी से बेनिवोलेंट वर्ड भी बनता है जो कि वेल मीनिंग की बात करता है। और यहाँ पर दिया हुआ है टेररिस्ट, तो कोई ना कोई निगेटिव वर्ड ही यहाँ पर हमको लाना होगा। और एग्जाम्पलरी का मीन्स होता है वेरी गुड। और उसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो कंडीशिव का मीन्स होता है ये होता है मेकिंग इजी, यानी किसी चीज़ को सरल बनाना, तो ये भी वर्ड नहीं है। फिर यहाँ पर एक रूट वर्ड हमको मिला मल, और मैलिशियस, और मल एक रूट वर्ड है जिसका जिसका सेंस हमेशा निगेटिव ही होता है, यही यहाँ पर सही आंसर होगा। और मैलिशियस मीन्स होती है यहाँ पर दुर्भावनापूर्ण, तो मैलिशियस का मतलब होता है दुर्भावनापूर्ण। तो टेररिस्ट की जो दुर्भावनापूर्ण मैलिशियस एक्टिविटी थी उनको फॉइल या उनके अगेंस्ट स्टेप्स लिया गवर्नमेंट ने। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर बीइंग अ मिलेनियर, और मिलेनियर ये आप स्पेलिंग देख लीजिए, बहुत बार ये स्पेलिंग स्पेलिंग मिस्टेक्स के अंदर पूछी गई है। तो एम आई यहाँ पर डबल एल I O N, ये तो हो गया आपका मिलियन, और उसके बाद मिलेनियर तो ए I R E, ये आपको याद रखना है, कई बार स्पेलिंग मिस्टेक्स में ये, ये मीनिंग पूछी जाती है। तो being a millionaire he is leading a life, कैसी life, luxurious life, destitute life, conducive life और एक्सपेंसिव लाइफ। तो डेस्टिट्यूट का यहाँ पर अगर हम बात करें तो डेस्टिट्यूट मीन्स होता है एक्सट्रीमली पुअर, यानी बहुत ज़्यादा गरीब होना डेस्टिट्यूट, तो ये सेंस होगा नहीं, क्योंकि आप अगर मिलेनियर हैं तो आप एक पुअर लाइफ तो लीड नहीं करेंगे। उसके बाद अगर बात करें तो ये भी हमने आपको ये मीनिंग बताया, इसका मतलब होता है मेकिंग इजी, यानी कि आसान बनाना। उसके बाद दो ही वर्ड अब हमारे बचते हैं, एक्सपेंसिव और लग्जीरियस। तो एक्सपेंसिव मीन्स होता है costing a lot of money, costing a lot of money. तो ये किसी वस्तु के सेंस में बेसिकली आता है कि ये जो वस्तु है काफ़ी एक्सपेंसिव है, यानी costing a lot of money है। और लेकिन यहाँ पर जो सही आंसर होगा वो होगा लग्जीरियस, क्योंकि मिलेनियर से लग्जरी का ही यहाँ पर सेंस यानी अच्छा ये कोलोकेशन बनता है। एक्सट्रीमली कंफर्टेबल, लग्जीरियस का मतलब होता है एक्सट्रीमली कंफर्टेबल अगर बात करें हम।
कंफर्टेबल। और उसके अलावा एक इसी से मिलता जुलता वर्ड है एक्सपेंसिव। तो don't confuse between expensive and expansive. और इसका मतलब होता है फ्रेंडली, यानी कि खुश मिजाज। एक्सपेंसिव का मतलब होता है और एक्सपेंसिव मीन्स होता है महंगा। अगला यहाँ पर क्वेश्चन है, children under five years are from passports biometrics, यानी जो अंडर फाइव ईयर्स चिल्ड्रंस हैं वो पासपोर्ट बायोमेट्रिक्स से क्या रहेंगे, अलाउड रहेंगे, एग्जेम्प्टेड रहेंगे, एक्वेटेड रहेंगे या स्केप्ड रहेंगे। तो बात करें यहाँ पर तो जो स्केप्ड है इसका मतलब होता है भाग जाना, तो ये क्वेश्चन यहाँ पर देगा नहीं। और एक्वेटेड का मीन्स होता है free from criminal charge, free from criminal charge, यानी जो भी अपराध आपको, यानी जो भी आपका दोष लगाया गया है अपराध का, उससे फ्री करना एक्वेटेड कहलाता है। और ये भी हमारा सही आंसर नहीं होगा। और अलाउड यानी कि अनुमति देना, तो ये भी सही नहीं होगा। सही आंसर होगा एग्जेम्प्टेड, और एग्जेम्प्टेड मीन्स होता है free from an obligation, free from an obligation, तो सही आंसर होगा एग्जेम्प्टेड। तो ये हमारे आज के ट्वेल्व सेंटेंस थे और ये इसका पार्ट वन था। और part two and part three में आगे के जो बचे हुए ट्वेंटी फोर सेंटेंस हैं उसको हम यहाँ पर कवर करेंगे। और इसकी पीडीएफ ऑलरेडी कल ही अवेलेबल करा दी गई थी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर, और वहाँ से आप उसे अच्छी तरीके से देख सकते हैं और फिर इस क्लास को देखें जिससे आपका नॉलेज और भी ज़्यादा इंप्रूव हो सके। और साथ ही साथ हम जो वोकैब रिलेटेड भी चीज़ें आपको बताते हैं, साथ में जो अदर ऑप्शन दिए होते हैं। तो आप इसी तरीके से चैनल से जुड़े रहिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।